Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twin flame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। आज का विषय है channel message for twin flames. Angel number four four triple four twin flames को क्यों दिखाई देते हैं? आप जब अवेकनिंग के दौर से गुजर रहे होते हैं तो सिंक्रोनिसिटी होती है और इनमें फोर फोर ट्रिपल फोर ये नंबर बहुत बार दिखाई देता है। आप में से बहुत से लोगों ने कहा था कि उनको ये नंबर दिखाई देता है और इसका अर्थ क्या है, इसीलिए आज मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो सबसे पहले हम समझते हैं नंबर फोर के विषय में कि यह तो एक राहु का नंबर है और राहु जो कि बहुत ही रहस्यमयी ग्रह हैं और इसके प्रभाव में आने वाले लोग हठी, कुशाग्र बुद्धि के, महत्वाकांक्षी, साहसी और कभी ना निराश होने वाले होते हैं। नंबर चार जो कि दर्शाता है चार दिशाओं को, यानी कि उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, ये दर्शाता है चार तत्वों को, यानी कि फायर, एयर, अर्थ और वाटर। और आप सभी जानते हैं कि ये डीएम और डीएफ एनर्जी के तत्व हैं। डीएम में फायर और एयर होता है और डीएफ में अर्थ और वाटर होता है। नंबर फोर जब डबल दिखाई देने लगे, यानी कि 44, तो इसका अर्थ है कि 44 एक मास्टर नंबर है और इसका टोटल होता है फोर प्लस फोर यानी कि एट, और ये शनि का नंबर है जो दर्शाता है परिश्रम, कर्मठता, परोपकार, संयम व साहस को। और इस प्रभाव में आने वाले लोग महान क्रांतिकारी विचारधारा के और अद्भुत शक्तियों वाले होते हैं। यदि हम बात करें इस नंबर की तो ये दर्शाता है अनुशासन, उत्तरदायित्व, क्रिएटिविटी और विश्वसनीयता को। यानी कि जब भी ये नंबर दिखाई देता है तो ये अनुशासन को दर्शाता है, यानी कि आपकी लाइफ में एक अनुशासन की आवश्यकता है। चाहे आप अपने जीवन के किसी भी कार्य क्षेत्र में कार्य कर रहे हों, आपको उसमें डिसिप्लिन लाना है, तभी आप अपने लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। उसी प्रकार ये नंबर दर्शाता है उत्तरदायित्व को। आपका जीवन, आपके जीवन में जो भी उत्तरदायित्व है, चाहे आपके परिवार के प्रति, आपके समाज के प्रति या राष्ट्र के प्रति, उसे बखूबी पूरा करने की आवश्यकता है। उसी प्रकार ये नंबर दर्शाता है क्रिएटिविटी को। आपकी कोई ऐसी प्रतिभा, कोई ऐसी कला या कोई ऐसा हुनर, गॉड गिफ्ट्स जो ईश्वर ने आपको दिया है, उसे पूरी रीति से संवारने की आवश्यकता है, क्योंकि वही आपको आपके उद्देश्य तक पहुंचाएगा, वही आपको आपके सोल पर्पस तक पहुंचाएगा। यदि आप अपने क्रिएटिव पार्ट पर काम करते हैं तो निश्चित ही एक दिन एक ऐसे क्षेत्र में पहुंचेंगे जहां पर आपको सोल पर्पस के लिए चुना जाएगा। उसी प्रकार ये दर्शाता है विश्वसनीयता को, यानी कि खुद पर भरोसा रखें। इनर वॉइस को आपको सुनना है। यदि आप स्वयं पर भरोसा रखते हैं, ईश्वर पर भरोसा रखते हैं और उसके बाद कोई कार्य प्रारंभ करते हैं तो बखूबी वो कार्य पूर्ण होंगे। अब हम बात करते हैं ट्रिपल फोर की। जब भी ये नंबर आपको दिखाई देता है तो आप जुड़े हुए हैं अपने गार्जियन एंजल से, यानी कि आर्क एंजल, वो देवदूत जो आपके आसपास हैं और आपको संदेश दे रहे हैं डिवाइन का। ये बहुत ही पॉजिटिव संदेश है और ये आपके जीवन से जुड़ा हुआ है और एंजल्स आपसे कह रहे हैं कि हम आपके साथ हैं और हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं। जब ट्रिपल फोर को टोटल किया जाए, four plus four plus four, तो आता है ट्वेल्व और इसका टोटल आता है नंबर थ्री, यानी कि ट्रिनिटी, यानी कि नंबर फोर की शक्ति तीन गुना बढ़ चुकी है। और ट्रिनिटी का अर्थ होता है त्रि एक परमेश्वर, यानी कि सुपरनेचुरल पावर। इसलिए ये नंबर बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली और बहुत ही ज़्यादा अद्भुत और अलौकिक है। यह एक पावरफुल नंबर है जो इंडिकेट करता है कि आपको अपने लक्ष्य से जुड़ना है, आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है और अपने जीवन के हर पहलू पर फोकस करना है ताकि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। ईश्वर हमेशा आपके साथ है, आपके स्पिरिट गाइड, आपके एंजल्स, आपके गार्जियन एंजल हर वक्त आपकी सहायता कर रहे हैं, वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, गाइडेंस कर रहे हैं। तो आपको किसी भी बात की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है और आप हमेशा प्रोटेक्ट हैं। इस नंबर में जो एक भेद छुपा हुआ है, मैं उसे आपको बताना चाहती हूँ कि जब नंबर चार को आप देखते हैं तो आपको स्मरण आता है कि किसी भी मनुष्य में या फिर किसी पशु में जो हाथ पैर होते हैं उनके, वो चार होते हैं। और जब आप किसी बेड को देखते हैं, किसी ऐसे टेबल को देखते हैं जिसमें चार पायदान होते हैं, तो इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है आधार, उसकी बुनियाद, स्थायित्व या स्थिरता को, यानी कि एक आधार जो दर्शाता है एक मंच को। जब मैं अपने सोल पर्पस पे पहुँचने वाली थी और जब मुझे मेरा सोल पर्पस मिलने वाला था तो मुझे ये ट्रिपल फोर नंबर बहुत बार दिखाई देता था। उस वक्त मैं जानती थी कि ये गार्जियन एंजल का कोई संदेश है, लेकिन बाद में मैंने देखा कि ये बात कर रहा था एक मंच की।
जब भी ये नंबर आपको दिखाई दे तो समझिए कि आपका सोल पर्पस आपके सामने है। कोई ऐसा मंच, कोई ऐसा आधार जो डिवाइन आपके लिए तैयार कर रहे हैं, आप उसके बिल्कुल करीब हैं। तो ये नंबर बहुत ही ज़्यादा अद्भुत और अलौकिक नंबर है और ये बहुत ही शक्तिशाली नंबर है और ये आपके सोल पर्पस तक आपको पहुंचाता है। ट्रिपल फोर, जब भी ये नंबर आपको दिखाई देता है तो आपके एंजल्स आपसे कहते हैं कि जब भी आपको सपोर्ट की, हेल्प की ज़रूरत है, आप हमसे हेल्प मांग सकते हैं। तो आपको जब भी ये नंबर दिखाई देता है तो आसपास अपने गार्जियन एंजल को महसूस कीजिए, क्योंकि वो आसपास ही हैं और कहीं ना कहीं वो आपको संदेश दे रहे हैं और एक पॉजिटिव संदेश दे रहे हैं कि आप हमसे हेल्प मांग सकते हैं। उसी प्रकार ये नंबर दर्शाता है एक स्टेबिलिटी को और एक प्रकार से बैलेंस को। जब भी आप अपने लव एंड रिलेशनशिप में एक बैलेंस की स्थिति में होंगे तब भी ये नंबर आपको दिखाई देगा। उसी प्रकार आपको जब भी ये लगेगा कि आपका एक बहुत ही डार्क टाइम, जब आपने dark night of the soul को देखा है, महसूस किया है, उसके बाद ये नंबर आपको बार-बार दिखाई देना शुरू होगा। इसका अर्थ है कि एक नई रोशनी, एक लाइट जो आपके पास आ रही है, जो दर्शाता है कि एंजल्स, स्पिरिट गाइड और डिवाइन आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपको गाइडेंस कर रहे हैं, कि वो आपके साथ हैं और आपका मार्ग प्रशस्त कर रहे हैं कि आप जिस गोल, जिस उद्देश्य के लिए चुने गए हैं उस तक आपको पहुंचना है। आपका एक बुरा दौर ख़त्म हो चुका है, अब आप अपने जीवन के उस लक्ष्य तक पहुंचने वाले हैं जो आपके लिए तैयार किया गया है। उसी प्रकार आपको हार्ड वर्क करने की आवश्यकता है। जब भी ये नंबर दिखाई देता है ये इंडिकेट करता है कि परिश्रम कीजिए अपने क्रिएटिव पार्ट पर। जो भी कार्य आप अपने जीवन में कर रहे हैं उसमें आपको हार्ड वर्क करने की आवश्यकता है ताकि आप अपने गोल तक पहुंच सके। यह नंबर ट्रिपल फोर जो दर्शाता है कि आपके लव लाइफ एंड रिलेशनशिप में एक पॉजिटिव वे में चेंज होने वाले हैं। यदि लव लाइफ की बात करें तो हो सकता है कि आपकी लाइफ में एक अच्छा सोलमेट आए। यदि आप किसी बिजनेस में हैं तो हो सकता है आप किसी ऐसे व्यक्ति से जुड़े जो बहुत ही अच्छा आपके लिए साबित हो, जिनके साथ काम करके आप बहुत ही ग्रोथ करें। उसी प्रकार ये नंबर स्पिरिचुअल ग्रोथ को भी दर्शाता है और फाइनेंशियली ग्रोथ को भी। तो इस प्रकार ये नंबर ट्रिपल फोर जो दर्शाता है angel support, help, protection, guidance, communication, balance, stability और सोल पर्पस को।
तो यहाँ पर आपको यह जानने की आवश्यकता है कि आपके एंजल्स आपको हर वक्त सपोर्ट कर रहे हैं और डिवाइन आप पर नज़र जमाए हुए हैं। उनका अनुग्रह आपके ऊपर हमेशा है, उनकी ब्लेसिंग आपके ऊपर है। ये नंबर बहुत ही शक्तिशाली नंबर है क्योंकि इससे सुप्रीम पावर जुड़ा हुआ है और यहाँ पर आपको अपने इनर वॉइस को सुनने की आवश्यकता है क्योंकि आपकी आत्मा में ही परमात्मा है। तो जब भी आप अपने उद्देश्य की ओर बढ़ रहे हो तो पॉजिटिव रहिए, निगेटिविटी से दूर रहें, खुद पर फोकस कीजिए, अपनी क्रिएटिविटी पर काम कीजिए और अपने उद्देश्य तक पहुंचिए। तो ये नंबर जब भी आपको दिखाई दे तो यू आर सो लकी, क्योंकि आप पर ईश्वर का अनुग्रह है और आप बहुत जल्द अपने लक्ष्य तक पहुंचने वाले हैं। ये बहुत ही पॉजिटिव नंबर है। तो प्रियो, आज हमने जाना फोर फोर ट्रिपल फोर के विषय में। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all.